सो यह लोगाइस स्वागाता आपका हमारे येटूब चेनल में मैं आपका दोस्त रुपेश लोधवाल आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने कायन मास्टर के लिए एक से बढ़कर एक कस्टम फॉंट के से डाउनलोड कर सकते हैं क्योंकि अगर आ आपको परस ने किसी वीडियो में आपको एपशन वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि हम कायन मास्टर्स रिलिटेट एक से बढ़कर एक वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं सो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट सो गाइस सबसे बिले आपको किसी भी एक ब्रॉजर को उपन करना है आप देख पाएंगे यहाँ पर मैं उपन कर चुका हूं यहाँ पर गूगल भी आपके सामने उपन हो चुका है आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे वेबसाइट आपके सामने उपन हो जाएगी वेबसाइट उपन हो जाने के बाद सबसे पहले आपको उपर मिलेगी धेर सारी केटिगिरी जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आप थोड़ा दर स्वोल करते जाएंगे तो भी आप देख पाएंगे आपके सामने एक सबड़कर एक केटिगरी आ जाएगी आपको जीज भी केटिगरी का फोंट डाउनलोड करना है यहाँ पर आपको वो केटिगरी मिल जाएगी अब मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर आपको कोई भी font आपके से download करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ font आपको दिखाये दे रहे हैं यहाँ पर मैं किसी भी एक font को select करता हूँ जिसलिके आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आप थोड़ा से right hand की साइड स्क्रोल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाये देगा download बटन बस आपको इस पर click करना है click करने के बाद यह जो font आपने download बटन पर click करने के बाद download किया है यह आपके phone storage पर जाक कर save हो जाएगा यानि download हो जाएगा हाँ तो गाइस हमने जो font यहाँ पर अभी download किया है अब आपको यह मिलेगा कहाँ पर सबसे पहले आपको अपना file manager open करना है open करोगे तो यहाँ पर आपको दिखार देगा download folder आपको simply click करके इसको open करना है open करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे आपको z file में आपका phone टेमील रहा है तो गाइस सबसे पहले आपको इसको extract करना होगा अब आप यह कैसा करेंगे सबसे पहले आपको मैं वो बताता हूँ अब यह जो extract करने की process है हर mobile में अलग-अलग होती है लेकिन बिल्कुल same ही होती है आपको ज़्यादा मगजबारी करने की ज़रूत नहीं है तो गाइस यह है हमारी download file आपको simply इस पर click करना है click करने के बाद नीचे आपको दिखाया देगा extract है आपको इस पर click करना है क्योंकि यह file kindmaster पर आप add करने ही सकते और यह add होगी भी नहीं जैसे कि आप देख सकते यह delete हो चुकी है अब जो file आपको दिखाये दे रही है यही हमारी font file है अब हम इसको kindmaster में add करेंगे हाँ तो guys आपको सबसे पहले kindmaster को open करना है create new पर click करना है जो भी ratio आपको पसंद है आपको simply उस ratio पर click करके next button पर click करना है यहाँ पर आप अपना photo या video जो भी add करना चाहते है add कर सकते है example के लिए यहाँ पर मैं किसी भी एक bigrand image को add कर देता हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं add हो चुकी है अब guys आपको layer पर click करना है text पर click करना है यहाँ पर आप जो भी type करना चाहते हैं वो आप type कर दीजिए जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने subscribe type क्या है अब आपको ok press करना है अभी आप देख पाएंगे यह default kind master का ही font है लेकिन अब हम इसको change करेंगे change करने के लिए आपको font वाल icon पर click करना है उपर आप देख पाएंगे आपको दिखाय देगा plus का icon आपको इस पर click करना है अब guys उपर आप देख पाएंगे आपको three line दिखाय दे रही है आपको यहाँ पर click करना है So guys हमारा font download folder में है तो simply हम इस पर click करेंगे Click करने के बाद हमने जब folder extract किया था आपको इस पर click करना है यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका file आपको मिल जाएगा यानि font file आपको मिल जाएगा आपको इस पर click करना है आप देख पाएंगे यहाँ पर आपका favorite font custom font यहाँ पर kind master के अंदर add हो चुका है बस आपको यहाँ पर okay press करना है अब यह आप देख सकते हैं आपका font यहाँ पर add हो चुका है आप यहाँ पर click करेंगे फिर right click करेंगे तो आप देख पाएंगे यहाँ पर जो default text था वो change हो चुका है यानि जो default font था वो change हो चुका है इसी तरीके से आप धेड़ सारे font अब काइन मास्टर पर add कर सकते हैं तो गाइस यह था एक छोटा जा वीडियो जहाँ पर मैंने आपको सारी बाते बिल्कुल simple way में सिखाई भी है और दिखाई भी है उम्मिद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आयोगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो हो तो इस वीडियो को like करें चेल को subscribe करें और पासी की बिल आइकन को प्रेस करें आलवल अप्शन पर क्लिक करके ताकि हम जो वीडियो अपलोड करें आपको अपनी स्क्रीन पर एक वीडियो दिखाए दे रहा है जो की आप की काम का है इस वीडियो को भी देखना ना भूले तेंक्स पर वोचिंग मिलते हैं अगली वीडियो में बाई बाई टाटा